दोस्तों नमस्कार, मैं ए आर Sharman आप लोगों के साथ आज एक बहुत ही उम्दा प्रोडक्ट जिस पे मैं पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि मैं काम करता हूँ उस पर, हमारे घर में भी पिछले एक दो साल से वो यूज हो रहा है। Foam cleanser एक ऐसा प्रोडक्ट है जिस पे आप अपने बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं। देखिए क्या होता है, आपने देखा होगा कि आप बड़ी-बड़ी दुकानों पे जाइए, मॉल पे जाइए, आप बसों में सेल्समैन को देखिए, सड़क पे आप किसी, किसी को भी छोटी दुकान को देखिए, बड़ी दुकान को देखिए, बोर्ड बाहर लगा होता है कि seventy percent discount on selected items. तो अट्रैक्शन के लिए, या इसको हम कहते हैं एंट्री प्रोडक्ट, राइट। हमें किसी के घर में एंट्री करने के लिए हमारे पास एक बेहतरीन प्रोडक्ट है और वो प्रोडक्ट है Foam cleanser और टूथपेस्ट। तो टूथपेस्ट के बारे में तो आप सब लोग जानते ही हैं, यूज भी कर रहे हैं। Foam cleanser बड़ा इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट है। देखिए Foam cleanser एक face cleanser है और face वॉश के रूप में उसको हम यूज करते हैं, राइट। तो जहाँ पे oily skin है, हमारे पास चूंकि क्लींजर दो टाइप के हैं, एक डीप क्लींजर है, एक Foam cleanser है। दोनों अलग-अलग नहीं है, देखा जाए तो दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। डीप क्लींजर जो है, जैसे नाम उसका है, डीप क्लीनिंग करता है। जैसे हैवी मेकअप स्क्रीनिंग लगा दिया, कभी आप बहुत ज्यादा एक्सपोजर आपका सन डस्ट और बाहर एनवायरनमेंट में हुआ है तो आपके चेहरे पे, या चेहरे पे कुछ ऐसी चीजें हैं, डेड सेल्स आपकी जो पिछली बार मैंने आपको बताया था ज्यादा है, उसको कर, उसको दूर करने के लिए। Foam cleanser आपका रेगुलर यूज के लिए है, जिसको आप रोज भी, अभी मैं भी Foam cleanser लगा के बैठा, ठीक है ना। Foam cleanser बेसिकली ये face वॉश है और कैसे इतना अच्छा है इसको हम समझते हैं। सबसे पहले हम समझेंगे कि face वॉश क्यों बनाए जाते हैं, क्यों आ, है। देखिए face वॉश जो बनाए जाते हैं वो उसके दो तीन काम मुख्यतः होते हैं। नंबर एक होता है आपके चेहरे पे जो भी इम्प्योरिटीज हैं, इम्प्योरिटीज मीन्स आप ऐसा समझ लीजिए पानी में भी इम्प्योरिटी होती है, आप जिस चेहरे से पानी धोते हैं उसमें भी इम्प्योरिटी हो सकती है, तो वो आपके चेहरे पे जम सकती है, जमी रह सकती है, जम सकती है जब आप धोते हैं, बाद में जमी रह सकती है और अंदर डीप आपकी इन आ, उसमें एपिडर्मिस में जमा हो सकती है। तो लंबे समय वो आपके और आपके चेहरे पे wrinkles हैं, इस तरीके की चीजें भी आ, ला सकती है, उसके लिए वो मददगार होती है। तो इम्प्योरिटीज जितनी भी है, डस्ट है, एयर है, हवा पानी जितना उससे है, वो इम्प्योरिटीज आपके चेहरे से हटाने के लिए कई बार कुछ बैक्टीरिया जो है वो हमारे चेहरे पे, चूंकि पूरे वातावरण में बैक्टीरिया और वायरस फैला हुआ है, तो वो कहीं ना कहीं हमारे चेहरे पे अपना मकान बनाने लगते हैं और आगे चल के हमको बहुत सारी स्किन प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। उसके बारे में मैं फिर कभी बात करूँगा, लेकिन आज face cleanser की बात करते हैं। तो बैक्टीरिया, वायरस, इस तरीके के हानिकारक जो जीवाणु हैं उनको दूर करने के लिए, डर्ट, धूल जम जाती है उसको दूर करने के लिए, और मेकअप उसको दूर करने के लिए, ठीक है ना। क्योंकि ये सारी चीजें आपकी स्किन को खराब करती हैं, इरिटेट करती हैं और आगे चल के स्किन प्रॉब्लम्स का सबब बनती हैं। तो इसलिए इनको दूर करने के लिए face वॉशेस बनाए गए हैं। पहले हम लोग साबुन से मुंह धोते थे, जैसे हम अब से 40-50 साल पहले की बात करें, face वॉश नाम का कोई चीज नहीं हुआ करता था। लेकिन एक इंडियन face वॉश बहुत पहले से चला आ रहा है। आप देखेंगे कि आ, मिट्टी, मुल्तानी मिट्टी को चेहरे पे हम लोग लगाते थे, राइट। मुल्तानी मिट्टी में मसूर की दाल पीस के उसको यूज करना, ये सब हमारे ट्रेडिशनल face वॉशेस हैं जो हमारी दादी अम्मा और उनके जमाने से चले आ रहे हैं। तो अब क्या है, लोगों के पास इतना समय नहीं है। दूसरा, जो इस तरीके के face वॉश हैं उसमें कहीं ना कहीं जैसे मुल्तानी मिट्टी हो गया, ये चीजें हो गई, तो इम्प्योरिटीज दूर नहीं हो पाती हैं, वो अल्टीमेटली कहीं ना कहीं चेहरे को उस तरीके से साफ नहीं कर पाती हैं। तो इन सब कामों के लिए अब आजकल face वॉश होते हैं और उसमें Atomy ने एक जबरदस्त face वॉश बनाया हुआ है, राइट। दूसरी जो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, आप ऐसा समझिए कि आपकी स्किन को क्यों जरूरी है। देखिए, face की जो स्किन होती है वो सबसे पतली होती है, राइट। आपके शरीर में चूंकि स्किन सबसे बड़ा ऑर्गन, इसको अगर हम ऑर्गन के रूप में देखें तो स्किन जो है, त्वचा आपकी जो है वो सबसे बड़ी ऑर्गन है, शरीर का सबसे बड़ा अंग है। और इस अंग में जो चेहरे की त्वचा है वो सबसे पतली, कमजोर होती है, इसलिए वातावरण के प्रभाव उस पर ज्यादा पड़ते हैं। दूसरा कारण समझिए, आप सर्दी में, गर्मी में अपने शरीर को तो ढक सकते हैं, लेकिन चेहरा ढकने का काम सिर्फ कोरोना काल में ही हुआ है, और ईश्वर से दुआ कीजिए कोरोना काल दोबारा ना आए। तो इस मामले में आपका जो face होता है वो अक्सर जो है ज्यादातर 95% आपका एक्सपोज होता है। आप ये समझ लीजिए कि ठंडी हवा जब चलती है, सर्दी की हवा चलती है, तो वो face पे सबसे ज्यादा लगती है, तो इफेक्ट जो होता है, प्रभाव जो होता है आपके face पे सबसे ज्यादा होता है। इसलिए आपको face की जरूरत को ध्यान में रखते हुए अपने face को संभाल के, अपनी face की स्किन को संभाल के रखना जरूरी है। फेशियल क्लींजर जो होते हैं वो एक तरीके का फर्स्ट स्टेप है। जब आप पूरे स्किन ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो डर्ट को, इस डेड स्किन सेल्स को और भी जो चीजें आपकी स्किन पे जमा हो जाती हैं उन चीजों को हटाने के लिए face वॉश बहुत जरूरी है। आमतौर से लोग कहते हैं, आमतौर से क्या, साइंस भी कहती है और हमारे यहाँ एक कहावत भी है कि आप जब खाना खाने में बैठे हैं तब भी आप चेहरा और पैर धो के बैठना चाहिए। क्यों? क्योंकि जब आप जमीन पर चलते हैं तो पैरों में सबसे ज्यादा गंदगी और धूल वगैरह लगती है, और हवा में अगर कुछ धूल वगैरह है तो आपके चेहरे पे जमती है। तो कभी भी आप, हमारे यहाँ कहा जाता है, तो रेगुलर वॉश जो है आपके चेहरे का बहुत जरूरी है। मैं जब जवानी के दिनों में था तो आप समझ लीजिए सिर्फ पानी से ही मैं दिन में कम से कम पाँच छह बार अपना चेहरा धोता था। और ये बड़ी अच्छी आदत है, आप लोगों को भी मैं कर, कहूँगा कि आप अपने चेहरे को दिन में पाँच छह बार पानी से जरूर धोया कीजिए। नंबर एक। नंबर टू, आप चीज समझिए क्यों पानी से धोने को मैं कह रहा हूँ, क्योंकि स्किन, जैसे मैंने आपको बताया, face की स्किन बहुत कमजोर होती है, तो इसके नीचे पानी ज्यादा समय तक रुक नहीं पाता है। देखिए, स्किन के नीचे पानी अगर नहीं होगा तो स्किन आपकी डेड हो जाएगी। स्किन डेड होने का मतलब है सूखी हो जाएगी, और सूखी त्वचा जो है वो हेल्दी त्वचा नहीं मानी जाती है। तो जो आपकी त्वचा सांस लेने की जो उसकी प्रक्रिया है वो धीमी हो जाएगी। तो आपकी स्किन जितनी ज्यादा अच्छी तरीके से सांस लेगी उतनी ही स्किन जमा रहेगी। तो अगर आप जमा जवान रहना चाहते हैं, यू यंग रहना चाहते हैं, यूथफुलनेस अगर आप पाना चाहते हैं, तो आप एक अच्छे फेस क्लींजर से अपने चेहरे को दिन में दो बार जरूर धोया कीजिए, ताकि उसको मॉइस्चराइजिंग मिले, नमी मिले। चेहरे को अच्छा रखने के लिए, रिंकल्स और झुर्रियों को दूर रखने के लिए, चेहरे में कसावट को पाने के लिए आपको बहुत जरूरी है कि आपकी face की त्वचा की नमी बरकरार रहे। तो ऐसे फेस क्लींजर जो आपको ड्राई नहीं करते हैं, ऐसे फेस क्लींजर को आपको यूज करना चाहिए। ना आमतौर से मार्केट में जितने भी फेस क्लींजर जो सस्ते वाले आते हैं, मैंने अक्सर देखा है कि बाद में वो आपकी स्किन को ड्राई कर देते हैं। तो हमारा मुख्य उद्देश्य क्या है, स्किन को अगर आप जवान रखना चाहते हैं तो स्किन, आपकी face की स्किन को हमेशा हाइड्रेट रखिए, उसकी नमी को बरकरार रखिए। तो यहाँ पे दो काम हो गए, सफाई आपके चेहरे की स्किन की, त्वचा की, दूसरा स्किन की जो नमी है उसको बरकरार रखना। ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जिसको आप समझ लीजिए, जिसकी वजह से फेस क्लींजर यूज होता है। अब मैं आता हूं Atomy के फेस क्लींजर में क्या है। मैं Atomy की वेबसाइट को खोलता हूं और वहीं से हम आपको बताने की कोशिश करेंगे कि Atomy की जो फेस क्लींजर है उसमें क्या फर्क है और कैसे ये बेहतर है। तो आइए बढ़ते हैं आगे। देखिए, मोटा मोटा अगर आप समझें तो डेढ़ सौ एम एल आपको Foam cleanser नौ सौ रुपए एम आर पी में मिलता है। ये प्राइस आप में से बहुत ज्यादा लोग हमको कई बार कहते बहुत महंगा है। मैं आपको एक चीज दिखाऊंगा, आप आज दांतों तले उंगली दबा लेंगे कि वास्तव में Atomy के प्रोडक्ट सस्ते हैं, महंगे नहीं हैं। महंगा हमारी बुद्धि का प्रयोग ना करना है, ये बहुत महंगा है, इसलिए हम इसका प्रयोग कम करते हैं। अपनी अपने आईक्यू को आप यूज कीजिए, नेट पे सब चीज अवेलेबल है। मैं भी जो आपको बता रहा हूँ वो भी कहीं ना कहीं से मैंने नेट से सर्च करके ही आपके सामने पेश करने की कोशिश की है।
तो आज मैं आपको ऐसे ब्रांड्स भी दिखाऊँगा जो क्वालिटी में अच्छे हैं, लेकिन उनकी प्राइस हमसे डबल और ट्रिपल है। तो अगर वो इफेक्ट हमारे नौ सौ रुपए के प्रोडक्ट में, देखिए ये प्रोडक्ट हमारे घर में यूज होता है, आज चार महीने हो गए, हम तीन लोग हैं इस समय घर में और तीनों लोग इसको बराबर यूज करते हैं और चार महीने से एक डेढ़ सौ एम एल का पैक चल रहा है। तो सस्ता हुआ या महँगा हुआ? ठीक है, खैर ये मसला अलग है, ये पॉइंट मैं अलग से डिस्कस करूँगा। आपको स्क्रीन दिख रही होगी, अगर दिख रही है तो थम्स अप जरा मुझे कर दीजिए कोई भी एक, ताकि मुझे पता चला, क्योंकि मैं आपने आप लोगों के मैंने माइक बंद कर। देखिए इसमें Foam cleanser है, ठीक है। इसका मुख्य काम क्या है? पोर्स को, जो कल भी मैंने आपको बताया था, इसके अंदर जो पोर्स होते हैं वो खुले रहें, वो सांस लें, ताकि सांस लें और त्वचा आपकी जवान बनी रहे। तो पोर्स को जो छेद होते हैं स्किन के अंदर छोटे-छोटे, जिससे नमी अंदर जाती है, रुक जाती है, कई बार पोर्स को बंद करना भी जरूरी होता है, तो हम उसमें जो है कर सकते हैं। तो Foam cleanser आपके पोर्स को क्लीन करता है और जो स्किन पे जमा गंदगी हो जाती है उसको दूर करता है, और मैंने आपको बताया इम्प्योरिटीज को भी बाहर करता है। इसमें क्या-क्या चीज है जरा इसको समझिए तो आपको और अच्छी तरीके से समझ में आएगा, ठीक है। मैं थोड़ा सा आपको एक दूसरी तरफ ले जाता हूँ और आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि हमारे प्रोडक्ट्स कितने जबरदस्त हैं, ठीक है। आपको स्किन दिख रही है? सिन्हा साहब जरा थम्स अप का निशान मुझे भेजिए, मैं समझूँगा। मेरी आवाज नहीं आ रही? Okay, thank you Mahendra ji. तो Foam cleanser में क्या-क्या है पहले इसको समझ लेते हैं। देखिए Foam cleanser में कितनी जबरदस्त चीजें हैं। आप अगर ये मैंने एक कंपैरेटिव स्टडी बनाई है, इसमें आपको एंथेमिस नोबिलिस फ्लावर एक्सट्रैक्ट है, कितना जबरदस्त उसका काम है उसको आप समझ सकते हैं, क्योंकि ये एंथेमिस नोबिलिस फ्लावर एक्सट्रैक्ट, पहले हम एक्सट्रैक्ट का नाम बता देते हैं, ठीक है ना। ये आपकी स्किन में झुर्रियों को दूर करता है, dryness को दूर करता है और एक बहुत जबरदस्त जड़ी बूटी है एक तरीके से। एल्थिया ऑफिशिनलिस है, लीफ और रूट दोनों का एक्सट्रैक्ट इसके अंदर दिया हुआ है, ठीक है। इसके अंदर और क्या-क्या चीज है इसको भी जरा देख लेते हैं। इसके अंदर जो है वो आपको कॉर्डिसेप्स साइनेसिस एक्सट्रैक्ट है, वो भी दिया हुआ है, ठीक है, उसको भी आ, किया हुआ है, ठीक है। और दूसरा क्या है इसमें आपका फनिकुलम बल्गेरी, मतलब जिसको हम कहते हैं सौंफ, सौंफ का एक्सट्रैक्ट भी इसमें दिया हुआ है, ठीक है। दूसरा हॉटेनिया कार्डेटा, ये भी एक हर्ब है। तो अगर आप ऊपर से नीचे मोटा मोटा मैं बताता हूँ, ज्यादा उसमें जाऊंगा नहीं। इसमें कितनी जड़ी बूटियां, एक दो, ठीक है, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, चौदह जड़ी बूटियों से बनकर मिलकर बना है। कितनी जड़ी बूटियां हैं? चौदह। चौदह प्लांट एक्सट्रैक्ट, मोटा मोटा अब मैं उसमें नहीं जाऊंगा। चौदह प्लांट एक्सट्रैक्ट किसमें है? आपके Foam cleanser में। आप ये समझ सकते हैं कि Foam cleanser कितना जबरदस्त है। मैं वापस कंपनी की वेबसाइट पे आता हूं, ठीक है। दूसरा, Foam cleanser की क्वांटिटी आपको बहुत कम यूज करनी है, मुश्किल से एक एम एल। ये क्या काम करता है मुख्यतः? ये आपकी जो स्किन के पोर्स हैं, जो छेद हैं, जिसमें कई बार आपके मेकअप का जो अपशिष्ट है, रेजिड्यू है, वो फंसा रह जाता है। कई बार धूल धक्कड़ जो है वातावरण की वो फंसी रह जाती है, तो ये अंदर तक आपकी क्लींस करता है। खासतौर से जो आ, आप ऐसा समझ सकते हैं जिनको acne की प्रॉब्लम है, या जिनकी बहुत तैली त्वचा है, या जिनकी रफ है, जो भी है, बट ज्यादातर oily skin है, उसमें आप इसको दे सकते हैं। आप अगर देखेंगे तो उसके बाद ये जो है आपकी स्किन को मॉइस्चराइजिंग भी देता है, मतलब नमी भी प्रदान करता है, और नमी भी इस लेवल की है कि वो आपको आगे चल के स्किन को ग्लोइंग और रिंकल फ्री भी बनाने में मदद करता है। तो इसमें जो एक्सट्रैक्ट दिए हुए, मैंने आपको बताया चौदह जड़ी बूटियों के प्लांट एक्सट्रैक्ट हैं इसमें, जो Atomy Foam cleanser को बेहतर बनाते हैं। तो इसका मुख्यतः काम क्या है? मेकअप रिमूवल। आमतौर से जो लेडीज हमारी माताएं बहनें जो मेकअप लगाती हैं उसको दूर करना, स्किन को क्लीन करना, क्योंकि इसमें लेदर भी बहुत अच्छा बनता है, और उस लेदर को आप थोड़ा सा इसको पानी में मिला के लगाइए चेहरे पे और थोड़ा हल्का हल्का मसाज कीजिए, दो मिनट लगा रहने दीजिए, उसके बाद आप धो डालिए अपने चेहरे को। <clears throat> आप देखेंगे कि आपके स्किन में एकदम से ग्लो आता है और आपकी स्किन एकदम से यूथफुल लगती है। हाइड्रेटेड फिनिश, मतलब नमी बरकरार रखता है। इसके बाद अगर आप क्रीम ना भी लगाएं या कोई मॉइस्चराइजिंग क्रीम ना भी लगाएं तब भी चल जाता है।
इसलिए एक Foam cleanser आपको सफाई करता है, हाइड्रेशन देता है, नमी देता है, तीसरा आपकी स्किन को जवान बनाता है, चौथा आपकी स्किन को ग्लो करता है, पांचवा आपकी स्किन पे जो भी आ, आ, गलत चीजें हैं या स्किन का जो प्रोसेस है उसको बूढ़ा होने का प्रोसेस जिसको हम एजिंग प्रोसेस कहते हैं उसको कम करता है। तो इसमें जिस तरीके की चीजें हैं उसमें आप समझ सकते हैं, आप लोगों ने बहुत सारे लोगों ने यूज किया होगा और इसीलिए ये एक बेहतरीन प्रोडक्ट है। और बेहतरीन मैं इसलिए कहता हूँ क्योंकि इसको मैं भी यूज करता हूँ, कई लोगों को दिया है। तो आपकी स्किन में जो अंदर तक जाके जो सफाई करे वही अच्छा face cleanser माना जाता है। नंबर टू, उसकी पहचान ये है कि आपकी स्किन को ड्राई ना करे। आप साबुन से धोइए आपकी स्किन ड्राई हो जाती है क्योंकि आपकी साबुन का पीएच जो होता है ना बहुत ज्यादा है। अच्छा, पीएच पे हम अगर अब बात करें तो मैं आपको एक चीज और बताना चाहूंगा कि आपकी स्किन का पीएच जो होता है वो 4.5 से 5.5 के बीच में होता है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि आपकी स्किन को भगवान ने थोड़ा सा एसिडिक बनाया है, हल्का सा। वो एसिडिक इसलिए है ताकि वायरस और बैक्टीरिया जो हवा में है वो आपकी स्किन पे जब आए तो वो मर जाएं, वो आपकी स्किन के अंदर ना घुस पाए। इसलिए आपकी स्किन को ईश्वर ने थोड़ा सा एसिडिक बनाया है। अब चूंकि चेहरे की स्किन का मसला है तो यहाँ पे अगर आप कोई ऐसा प्रोडक्ट यूज करते हैं जो एसिडिक है या अल्कलीन है, मतलब क्षारीय है या अम्लीय है, दोनों केसेस में वो दोनों प्रोडक्ट आपकी स्किन को नुकसान पहुंचाएंगे। तो यहाँ पे जो साइंटिस्ट कहते हैं, जो रिसर्च कहती है, वो ये कहती है कि आपका जो भी face cleanser है वो लगभग पांच पीएच के बराबर होना चाहिए, पांच और छह के बीच में। वो that is the best one. मतलब वो आपकी स्किन के जो नेचुरल उसकी बनावट है वो खत्म ना करे। तो इसलिए आप हमेशा देखिएगा कि जितने भी जो अच्छे face cleanser होते हैं वो बहुत ज्यादा उनका पीएच नहीं होता है। लेकिन मार्केट में बहुत सारे ऐसे face cleanser हैं जिनका पीएच या तो बहुत ज्यादा है या बहुत कम है, तो इसलिए न्यूट्रल रहना चाहिए। तो ये वजह है जिसकी वजह से हमारा Atomy का जो प्रोडक्ट है वो औरों से थोड़ा अलग है, ठीक है ना। अब हम बात आते हैं कि एक चीज और हम आपको बताना चाहेंगे कि क्या हम इसको रोज यूज करें? तो मैं कहता हूं हमेशा आपको यूज करना चाहिए। अगर आप एक अच्छे face cleanser की तलाश में हैं तो आप इसको यूज कर सकते हैं। तो एक चीज ये रही। दूसरी चीज मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि प्राइस की बात जो आप लोग बात कर रहे थे कि प्राइस इसका बहुत ज्यादा है, तो मैं आपको थोड़ा सा एक चीज और दिखाना चाहूंगा, आपको समझ में आएगा कि इसका प्राइस इतना ज्यादा नहीं है जितना हम लोग सोचते हैं, ठीक है। आइए देखते हैं। मार्केट में जितने भी टॉप क्लास face washes, ये रिपोर्ट मैंने ली है इंडियन एक्सप्रेस से, राइट। इंडियन एक्सप्रेस इंडिया का बहुत बड़ा पेपर है, उसकी रिपोर्ट मैंने ऑनलाइन देखी है। लॉरियल का पेरिस मिसेलर है, क्लींजिंग वाटर है। आप पता है इसमें क्या क्या चीजें हैं? इसमें हेक्सिलिन ग्लाइकॉल है, पोलोक्सामर 184 है, डाइसोडियम कोकाम एसीटेट है, डाइसोडियम ईडीटीए है, बीएसटी है, पॉलीएमिनोप्रोपाइल बाइगुनाइड है, ग्लिसरीन है। इसमें से तीन चीजें हमारे प्रोडक्ट में भी हैं, लेकिन आप इसमें देख सकते हैं कोई भी प्लांट एक्सट्रैक्ट नहीं दिया हुआ है। हो सकता है ये चीज गलत हो, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। लेकिन ये कितने का कॉस्ट करता है, इसको आपको देख के चौंक जाएँगे। ये क्लींजिंग वाटर तीन हजार दो सौ रुपए का है। <laughs> राइट। लॉरियल का Paris cleansing water it is three thousand two hundred rupees, right. Forest का एसेंशियल डेलिकेट फेशियल क्लींजर आता है पंद्रह सौ पचास रुपए का। ये वो प्रोडक्ट हैं जो मार्केट में जिनका नाम है, लॉरियल वर्ल्ड फेम कंपनी है, तो मैं इसलिए उसका आपको बता रहा हूँ। बायोडर्मा एटोडर्म, इसका भी कॉस्ट चौदह सौ निन्यानवे रुपए का है, राइट। बायोडर्मा का एक दूसरा प्रोडक्ट है सीबम जेल क्लींजिंग जेल, वो आठ सौ निन्यानवे रुपए का है, राइट। तो कहने का मतलब है ये जो आप लोग या हम सब लोग जो भी देखता है वो कहता है कि Atomy के प्रोडक्ट महँगे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। Atomy के प्रोडक्ट बहुत सस्ते हैं, बशर्ते अगर आप उनको ढंग से यूज करते हैं। तो ये था Atomy का Foam cleanser. उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। और अगर किसी को कोई इंफॉर्मेशन, कोई सवाल अगर उसमें है तो आप उससे पूछ सकते हैं, ठीक है।